आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए फूले फूले दाल भरे दाल पूड़ी की रेसिपी।
या चना dal ka paratha कहिए, ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। बच्चे हो या बड़े, ये सबको पसंद आता है। आप चाहें तो इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं या आप इसे जर्नी के लिए ले जा सकते हैं। बस एक अचार के साथ खाइए या सॉस के साथ तो भी आपको टेस्टी लगेगा। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें।
स्वागत है बुलबुल किचन में। फिर देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को।
तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम चना दाल ले लिया है। इसे पाँच से छः घंटा के लिए भिंगा के रखा हुआ था और धो के निकाल लिया है। अब इसे कुकर में डाल देते हैं क्योंकि हमें इसे बॉईल करना रहता है। तो जितना भींगा रहेगा उतना जल्दी ये पक जाएगा, इसलिए भिंगा के रखें। आप चाहे तो रात भर भी भिंगा सकते हैं। इसमें एक गिलास के करीब मैं पानी डाल रही हूँ और डेढ़ स्पून के लगभग नमक डाल देते हैं और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देते हैं ताकि इसका कलर जो है अच्छा से आ जाए। अब इसे बंद करके मीडियम लो फ्लेम पे दो विसल लगाने तक छोड़ देते हैं। तब तक चलिए इसका डो तैयार कर लेते हैं। तो दो कप आटा मैंने लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक बहुत ही सॉफ्ट डो तैयार करेंगे जिससे कि आपका पूड़ी बहुत ही मुलायम बने और उसका स्टफिंग जो है वो फटे भी नहीं। इसलिए आटा जो है बहुत ही अच्छे से गूंथना होता है और बहुत ही सॉफ्ट डो तैयार करना होता है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये रेडी हो चुका है। इसे ढक के रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। तब तक दो विसल हमारा कुकर में भी लग चुका है। अब इसे खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए चना दाल जो है हमारा पक चुका है। इसे दबा के इस तरह से देखिए, गुठलियाँ अंदर में नहीं रही तो इसका मतलब कि ये पक चुका है। गैस पे कढ़ाई डाल दिया मैंने। अब इसमें डालती हूँ आधा चम्मच के करीब हींग, आधा चम्मच के करीब जीरा, तीन से चार खरा लाल मिर्च को कट करके डाल दीजिए। इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा आता है, ज़रूर डालें। तो ये जब अच्छे से पक जाए तो चना दाल जो बॉईल करके हमने रखा हुआ है वो सारे डाल देते हैं। अब इसे दो से तीन मिनट ही भूनना है, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इस मिक्सचर को मिक्सी के जार में पीस भी सकते हैं, मगर ये पका हुआ है तो इसे ज़रूरत नहीं है पीसने की। ये ऐसे ही इसका स्टफिंग बहुत अच्छा बन जाएगा। अब इसे ठंडा कर लेते हैं, एक थाली में ठंडा करने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक देखते हैं हमारा आटा भी सेट हो चुका है। तो इसे अच्छे से मिला लेते हैं और एक लोई ले लेते हैं। जितना बड़ा रोटी का लोई होता है ना, उससे थोड़ा सा बड़ा लेना है क्योंकि हमें इसमें स्टफिंग करना है। तो इसे ड्राई आटा लगा के एक कटोरी का शेप दे देना है। ये देखिए, हाथ में ड्राई आटा लगा के इसे कटोरी का शेप दीजिए, इजीली हो जाता है। अब इसमें हम डालेंगे स्टफिंग। ये देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने इसमें दाल डाला हुआ है और बस इसे अब थोड़ा सा दबा दूंगी और बंद करते जाइए, अंगूठे से दबाते जाइए और दूसरे हाथों से इसको पैक करते जाइए और इस तरह से इसको गोला बना लीजिए। तो ये बहुत ही आराम से बन गया। अब इसे ड्राई आटा लगा के बस आप चाहे तो इसे चकला पे डाल के हाथों से थोड़ा चपटा कर लीजिए, फिर बेलन चलाइए। वैसे कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी बेलन इस पर आराम से चल जाएगा और आपका स्टफिंग जो है बिल्कुल भी नहीं फटेगा। ये देखिए तो ये दाल पूड़ी हमारा बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही अच्छे से ये कहीं से कोई क्रैक नहीं है। तो फिर से एक गोला बना लेते हैं और सेम प्रोसेस में इसे ड्राई आटा लगा के एक कटोरी का शेप दे देते हैं। ये देखिए बहुत ही आराम से कटोरी बन जाता है। जितना ज़्यादा अच्छे से बनाइएगा इसका कटोरी का शेप दीजिएगा, स्टफिंग उतना ही अच्छे से इसमें अटेगा। अंगूठे से इसको दबाते जाइए ताकि अच्छे से इसमें पैक हो जाए और दूसरे हाथों से इसको बस इस तरह से पैक करते जाइए, बहुत ही आराम से हो जाएगा। बस इसे बंद कर देना है और ड्राई आटा लगा के इसे इस पर बेलन चला लेना है, आराम से ये हो जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही इजीली ये दाल पूड़ी हमारा बन के रेडी हो गया। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस की ओर चलते हैं। तवा हमारा गर्म हो चुका है, अब इस पर दाल पूड़ी डाल देते हैं। इसे एक मिनट के बाद पलट देना है। अब इसमें मैं चारों तरफ से सरसों तेल लगा के इसे सेक लूँगी। आप चाहें तो घी या रिफाइन भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, या बिना तेल रिफाइन का भी बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो चारों तरफ से इस तरह से तेल लगाने से जो है पूड़ी हमारा बहुत अच्छे से पक जाता है। और ये देखिए ब्राउन ब्राउन स्पॉट बनने लगा ना, तो इसका मतलब कि आपका पराठा अच्छे से सेक चुका है। यूपी बिहार साइड इसे दाल का पूड़ी बोलते हैं और बहुत जगह इसे पराठा भी बोलते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस इसे अब निकाल लेती हूँ। फिर से दूसरा दाल का पूड़ी जो है उसे सेक लेते हैं। सेम प्रोसेस में एक मिनट के बाद पलट के चारों तरफ से सरसों तेल लगा के अच्छे से सेक लेना है। चारों तरफ से सरसों तेल इसलिए लगाना है क्योंकि उसका कॉर्नर जो है वो उससे बढ़िया से पक जाता है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा दाल पूड़ी फूल रहा है ना। तो सेम प्रोसेस में बस इसे भी सेक के निकाल लेना है। तो ये स्वादिष्ट सा दाल पूड़ी बन के रेडी हो चुका है। तो अब चलिए इसे सर्व करते हैं टमाटर की चटनी, दही और सब्जी के साथ गर्मा गर्म। तो ये देखिए कहीं से कोई क्रैक नहीं है हमारा दाल पूड़ी में। और अंदर का स्टफिंग भी दिखाती हूँ जो कि बहुत ही अच्छे से इसमें फिल किया हुआ है। इसे आप बिना सब्जी के साथ भी खाइए, अचार के साथ, सॉस के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। और बच्चों के लंच के लिए तो बहुत ही सही है, उसे सॉस के साथ दे दीजिए, आराम से खा लेंगे। और जर्नी के लिए तो बहुत ही परफेक्ट है क्योंकि ये हींग वाली है तो जल्दी ख़राब भी नहीं होती। तो इसे आप अचार के साथ आराम से खा सकते हैं जर्नी में। तो ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइए। मेरे चैनल पे नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बने रहिए इसी तरह मेरे चैनल पे। Thank you for watching.